हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू माई चैनल अलिन वर्नेस था आज हम पढ़िंगे स्पोर्ट्स के एंपी के स्पोर्ट्स है जी के उसके बारे में क्योंकि एंपी पेस एक्जाम्स आ रहे हैं आप लोग भी तैयारी में लगे हुए हैं और यह जो वीडियो है पूरा स्पोर्ट पर है उसके कोशन्स हम मैंने लिए हैं यहां पर आज जो कि आपके एक्जाम में बहुत हेल्पफुल होंगे तो प्लीज इस वीडियो को पूरा देखी और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक नहीं किया है तो और बेल आइक उनको जरूर दबाये ताकि उसके इंदर जो है खेल संग्राले भी बनाया गया है और टीटी नगर स्टेडियम जो एक मल्टी परपस्ट स्टेडियम है बोपाल का और इसकी जो ओपन हुआ था ये 1982 में हुआ था एंड दोजार तेरा में जो इसे रिनोवेट भी कराया गया है और इसकी जो लगबग है वो ट्वेंटी थाउजन है सुरी हां ट्वेंटी थाउजन है और जो ऑपरेटर इसका वो डारेक्टरेट स्पोर्ट एंड यूथ वेलफियर है इसका ऑपरेटर तो फ्रेंस ये थीसकी जानकारी एसबाग स्टेडियम के बारे में पढ़ेंगे नेक्स और मद्यप्रदे स्टेडियम कहां पर है तो फ्रेंस नेहरु स्टेडियम जो है मद्यप्रदेश में वह इंदौर में है और इसकी लगबग 1964 में इसका हुआ था और कैपेसिटी इसकी 25,000 है और मद्यप्रदेश का विक्रम अवाड विश्वामित परुसकार जो है खेलों से संबंद रखता ह विश्वामित परुसकार जो है वो विक्रम रॉषकार ही है तो MP का सबसे बड़ा परुसकार विक्रम परुसकार विक्रम अवाड का समंत खेलों से है विश्वामित복 पrouसकार जो है next question में हम ले रहे हैं कि म्यप्रदेश क CAD में ही इसको प्रेजाता तो यह विश्वामितृ तो यह किल प्रिसिक्षकों को दिया जाता है और मध्य प्रदेश के किसा है को खेल की राजदानी तो यह इंदौर को इसका प्राप थे खेल aan इंदौर को कहा जाता है मध्य पर देश की सब्सक्रित कियोफ सिह एका ड़िकरन का आपfarटन उस नामใस नrepfe पहली बार इंटरनेशनल क्रिकेट जो है दो देशों के बीच में खेला गया वो दो देश थे इंडिया और वेस्ट इंडिस और वो कब खेला गया बाइस जन्वी है तो दिहां से देखिए वीडियो को दिहां से पढ़िए इस कोशन को और नेक्स्ट कोशन है 1996 में विश्व क्रिकेट कब भारत और वेस्ट इंडिस के बीच में मध्यप्रदेश के किस में अभी हमने पढ़ा तो यह है रूप सिंग स्टेडियम में खेला गया और मध्यप्रदेश में दूधिया रोसनी से युक्ति कौन सा स्टेडियम है तो दूधिया रोसनी से युक्ति रूप में किस नाम से तो हभी हमने पढ़ा होल्कर क्रिक्ट एससेशन के और के मद्रदेश खेल संचालन की स्थापना 1975 में कहां गी गई तो इस पना गी फिंट भुपाल में नालाई की इस थापना 1975 में भुपाल नालाई स्थापना 1 अक्टूबर 1975 में हुई थी और नेक्स्ट है मद्यप्रदेश में पंदित रवीशंकल सुकल स्टेडियम कहां पर यह इसका अंसर जवलपूर तो रवीशंकल सुकल स्टेडियम जो है वो जवलपूर में मद्यप्रदेश में विश्वामित्र खेल पुरुस्कार क स्थापना की गई और जो एक मात्र आदिवासी खेलकुद विद्याले मद्यप्रदेश में वो है सीहोर में तो सीहोर में एक मात्र आदिवासी खेलकुद विद्याले है होलकर क्रिकेट स्टेडियम को पहले किस नाम से जाना जाता था तो होलकर स्टेडियम को पहले जो है उस महाराणी उसाराजे ट्रस्ट क्रिकेट ग्राउंड के नाम से जाना था इसका नाम जो है 2010 में चेंज किया गया है ठीक है फ्रेंड तो पहले महाराणी उसाराजे ट्रस्ट क्रिकेट ग्राउंड के नाम से जाना जाता था होलकर स्टेडियम को होलकर स्टेडियम जो है उसकी स् कोजन रुपी जो है प्राइस जो है देखते हैं माध्य परदेश के किस हमें किपगारी क्लब इंदोर में 180 90 में स्थापित किया गए जिसका नाम किया मद्यप्रदेश की किस खिल स्टेडियम में खेल संग्राले बनायों गया Titi नगर स्टेडियम में खेल संग्राले है जो है वो बनाया गया ओके नेक्स लेते हैं बैडमिंटन एसेशियेशन का मुख्याले कहां पर है तो वो जो है बैडमिंटन एसेशियेशन का मुख्याले जवलपूर में हैं कवीर अंसारी एवं असलम खान किस खेल से कवीर अंसारी और असलम खान दोनों ही जो है हौकी से संबंदित हैं फ्रंस य सबसे पहले जो है पार्सी क्लब इंदॉर से ही इसकी सुरुवात हुई है वह हुई है एटी नाइन टी में मद्यप्रदेश होकी एस्सेशन का कार्या जो है वह जवलपूर में मद्यप्रदेश होकी यांध्रेश का कार्या जवलपूर में है एक जो मत्यप्रदेश टेबल टेनिस एस्सेशन चाहें 27 तो गुर्णाइबरेंट किंदाओं इसका जो मुख्याले वह इंदॉर में हैं फ्रैंसिट को क्षोष्वा मुत्रपुरुस्कार जो है 2017 को से कि नेक्स कुशन लेते हैं कि स्वाव श्री प्रभास जोसी जो है खेल पुरुसकार 2017 किसको दिया गए यह दिया गया चंदर सेकर चोहान को जो कि उजयन के हैं इन्हें मलकम खिला डियें लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरुसकार 2017 का वो किसी मिला सरी 2017 का खोको क्रिकेट और कवड़ी मुल लेकने के लिए किसी दिया गया लाइफ टाइव अचीवमेंट अवार्ड यह बहुत इंपॉर्डन कोशन है यह मिला है स्वा प्रभाकर कुलकर्णी मर्नो प्राद इनको वेरी मच और नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन को जरूर दवाई है थैंक यू फ्रेंट्स थैंक यू वेरी मच